नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Swarmayi Times में। दिन भर की बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूं सृष्टि पांडे। सबसे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। ईडी और अग्निपथ योजना के विरोध में कांग्रेस ने किया प्रादेशिक सत्याग्रह आंदोलन। यूएई दौरे पर जाएंगे प्रधानमंत्री मोदी, राष्ट्रपति से करेंगे मुलाकात। छत्तीसगढ़ी फिल्म भूलन की टीम बनाएगी राहुल के रेस्क्यू ऑपरेशन पर डॉक्यूमेंट्री। ईडी और अग्निपथ योजना के विरोध में कांग्रेस ने प्रादेशिक सत्याग्रह आंदोलन किया, जिसमें छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल समेत सभी विधायक मंत्री अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों में सत्याग्रह में शामिल हुए। आपको बता दें कि अखिल भारतीय कांग्रेस के निर्देश पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी अपने विधानसभा पाटन के सत्याग्रह में शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने कहा, वैसे भी लंबे समय से धरना नहीं दिया है।
खिलाफ ये प्रदर्शन है और ये अग्निवीर नौजवानों के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। चार साल की नौकरी और उसके बाद रिटायरमेंट, इससे देश का भला नहीं होने वाला है। इससे हमारी सुरक्षा के साथ खिलवाड़ होगा, फौज कमजोर होगी और नौजवानों के भविष्य असुरक्षित होगा। इसलिए कांग्रेस पार्टी मांग करती है कि इस योजना को वापस ले।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जी सेवन शिखर सम्मेलन की बैठक के बाद संयुक्त अरब अमीरात जाएंगे। वहां राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद से मुलाकात करेंगे। इसके बाद अबू धाबी से स्वदेश लौट आएंगे। गौरतलब है कि जर्मनी में हो रहे जी सेवन शिखर सम्मेलन में पीएम मोदी की उपस्थिति ने विश्व मंच पर भारत के महत्व को एक बार फिर साबित कर दिया है। विदेश सचिव विनय क्वात्रा ने कहा कि पीएम मोदी की मौजूदगी ने दिखाया कि भारत की उपस्थिति को सभी महत्व देते हैं और भारत को सभी समाधान प्रदाता के रूप में देखते हैं। आपने हमारे पीएम के साथ नेताओं की शारीरिक भाषा और सौहार्द देखा होगा। उन्होंने कहा कि जी सेवन के पहले सत्र में प्रधानमंत्री मोदी जलवायु, ऊर्जा और स्वास्थ्य पर बात की, जबकि दूसरे सत्र में पीएम ने खाद्य सुरक्षा और लैंगिक समानता के मुद्दों को संबोधित किया, जिसमें भारत के महिला नेतृत्व वाले विकास दृष्टिकोण पर जोर दिया गया। विदेश सचिव ने कहा कि रूस यूक्रेन पर प्रधानमंत्री ने शत्रुता को तत्काल समाप्त करने सहित भारत की स्थिति स्पष्ट की और स्थिति को हल करने के लिए बातचीत और कूटनीति पर जोर दिया। साथ ही प्रधानमंत्री ने खाद्य सुरक्षा संकट पर विशेष रूप से कमजोर देशों पर संघर्ष के प्रभाव को भी सामने रखा। जांजगीर चांपा जिले के पिरहित गांव के बोरवेल में गिरे 10 साल के बच्चे राहुल साहू की घर वापसी हो चुकी है। राहुल को देश के सबसे बड़े रेस्क्यू ऑपरेशन में 105 घंटे के अथक प्रयास से बाहर निकाला गया था। अब राहुल की खबरें हर रोज सुर्खियां बटोर रही है। इसी कड़ी में एक और अच्छी खबर राहुल के गांव से आ रही है। जानकारी के मुताबिक राहुल के रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए जो गड्ढा खोदा गया था, अब उसे पाटा जा रहा है और राहुल ये पूरा नजारा खुद बैठकर देख रहा है। चर्चा ये भी है कि छत्तीसगढ़ी फिल्म भूलन की टीम राहुल के रेस्क्यू ऑपरेशन पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने जा रही है, जिसके लिए उनके द्वारा गुपचुप तरीके से मौके का निरीक्षण भी किया गया।
हालांकि प्रशासन के द्वारा फिलहाल इस मामले पर खुलकर बताया नहीं जा रहा है, मगर ग्रामीणों का कहना है कि भूलन फिल्म के डायरेक्टर मनोज वर्मा और उनकी टीम ने मौके का निरीक्षण किया और ग्रामीणों से चर्चा भी की है। देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।